Hello friends, very very good afternoon. कैसे हो? होप करता हूँ आप सब लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज की इस क्लास में हम लोग सॉल्व करेंगे Hindi लैंग्वेज का प्रैक्टिस सेट। पूरे पचास प्रश्नों को हम लोग इस वीडियो में सॉल्व करेंगे। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैंने जितने भी क्वेश्चंस लिए हैं सारे के सारे सिलेक्टेड क्वेश्चंस लिए हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस लिए हैं जो हर वर्ष किसी न किसी एग्जाम में पूछे जाते रहते हैं। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। पचास में से आपके जितने भी प्रश्न सही हों, लास्ट में आप लोग अपना नाम स्कोर कमेंट बॉक्स में ज़रूर से ज़रूर बताइएगा। अगर आप लोग पिछली मेरी क्लासेस को नहीं देखे हैं तो प्ले लिस्ट में जाइए, प्ले लिस्ट में आपको सारी की सारी क्लासेस एक साथ मिल जाएंगी। इन क्लासेस की बिल्कुल फ्री में पीडीएफ अगर आप लोगों को चाहिए तो आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का नाम है education with sahil. इस वीडियो के description बॉक्स में टेलीग्राम चैनल की लिंक दे दिया हूँ। डेली क्लासेस का टाइमिंग आप सभी लोगों को मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं, टाइम से आप लोग क्लास को देख लिया करें। तो चलिए टाइम ना वेस्ट करते हुए फटाफट क्लास को स्टार्ट करते हैं। आज की क्लास का सबसे पहला प्रश्न है, एक बार फिर से सभी को गुड आफ्टरनून, वीडियो को लाइक कर दो सब लोग। चलिए पहला प्रश्न है कि कनक कुधर केदार बीज सुंदर सुरमानी बर, इस पंक्ति में किस अलंकार की योजना हुई है? उपमा अलंकार, अनुप्रास अलंकार या यमक अलंकार या श्लेष अलंकार। इक्यावन का जवाब देने का प्रयास करेंगे। कनक कुधर केदार बीज सुंदर सुरमानी बर, इस पंक्ति में किस अलंकार की योजना हुई है? तो ध्यान रखना यहाँ पे अनुप्रास अलंकार आपका हो जाएगा, ठीक है। तो इक्यावन का जो है आपका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, कतई जहर वाला प्रश्न है, स्टार लगा के नोट कर लीजिएगा। अगर आप लोग Hindi टॉपिक वाइज की क्लास नहीं देखे हैं तो आप लोग जाके देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में Hindi टॉपिक वाइज के नाम से एक प्लेलिस्ट होगी, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न ये है, कवि प्रिया किस रीतिकालीन कवि की रचना है? बताएं सब लोग, कवि प्रिया किस रीतिकालीन कवि की रचना है? बावन का जवाब देने का प्रयास करेंगे। Very very most important question आपके एग्जाम के लिए। गुड आफ्टरनून भाई सभी को गुड आफ्टरनून। वीडियो को लाइक शेयर करते रहो सभी लोग। दो हज़ार तेईस में बेहतरीन अंकों के साथ अगर आपको बीएड में एडमिशन लेना है, सरकारी सीट लेना है, तो आप लोग हमारे चैनल से जुड़ जाएं। इस चैनल से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे जरूर प्रेस करना, प्रेस कर लेना, ताकि कोई भी अपडेट आए वो अपडेट आपको मिले सबसे पहले हमारे चैनल के द्वारा। तो कवि प्रिया किसी रीतिकालीन कवि की रचना है, केशव दास की है, ठीक है। बावन का जो है आपका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए जातिवाचक संज्ञा शब्द कौन सा है? यहाँ पे डॉक्टर है, सुशील है, कामायनी है, बचपन है। तो बताइए इसमें जातिवाचक संज्ञा शब्द कौन सा है? सभी लोगों को गुड आफ्टरनून भाई सभी को। सुशील तो आपका व्यक्तिवाचक हो जाएगा, तो यहाँ पे डॉक्टर आपका जो है जातिवाचक संज्ञा हो जाएगा, ठीक है। तिरेपन का जो है आपका ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं, सभी डॉक्टर का बोध हो जा रहा है, ठीक है। चलिए, कौन सा काव्य संग्रह सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का नहीं है? बताएं इसमें कौन सा काव्य संग्रह सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का नहीं है? यहाँ पे अनामिका तो है, राग विराग भी है, परिमल भी है, पल्लव जो है निराला जी का नहीं है, पल्लव, ठीक है। पल्लव किसका है? सुमित्रा नंदन पंत जी का है, ठीक है, काव्य संग्रह। तो चौवन का जितने भी लोग यहाँ पे डी जवाब दिए उनका आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए कुछ भी डाउट्स हैं बीएड से रिलेटेड तो आप लोग कमेंट बॉक्स में आप लोग जो है अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जो है संज्ञा है? यहाँ पे कुद्ध है, क्रोधित है, क्रोध है, क्रोधी है। तो बताइए इसमें कौन सा शब्द जो है इसमें संज्ञा है? 55 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। आंसर सोचने का ज़्यादा समय चाहिए तो वीडियो को रोक भी सकते हैं। एक विश्वास के साथ आप लोग हमारे चैनल से जुड़े रहें, इस चैनल से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। कौन सा शब्द इसमें संज्ञा है बताने का प्रयास करेंगे तो यहाँ पे क्रोध शब्द जो है आपका संज्ञा है। चलिए, कौन सा शब्द हमेशा बहुवचन में प्रयुक्त होता है बताएं सब लोग। कौन सा शब्द जो है हमेशा बहुवचन में प्रयुक्त होता है? 56 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। तो मैंने आप सभी को बताया भी था जब वचन वाली क्लास हुई थी, संज्ञा की जब मैं क्लास लिया था तो उसमें वचन, लिंग सब कुछ पढ़ाया था। तो प्राण बताया था ना आप लोगों को, हमेशा बहुवचन में प्रयुक्त होता है, ठीक है, प्राण आपका सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। पट पीत मानहु तड़ित रुचि सुचि नैमी जनक सुतवार, इस पंक्ति में किस अलंकार की योजना है बताएं सब लोग। इस पंक्ति में किस अलंकार की योजना है? 57 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। आंसर सोचने का ज़्यादा समय चाहिए तो वीडियो को आप लोग रोक भी सकते हैं। उपमा अलंकार आपका हो जाएगा, ठीक है। 57 का डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सा का उच्चारण स्थान किससे है बताएं सब लोग। तीनों सा का मैंने बताया है और आज आपका कम से कम 50 में से 30 प्रश्न सही होना चाहिए, तो पूरी क्लास जरूर देखिएगा, जरूर से जरूर आपके 30 प्रश्न सही होंगे। बहुत ही ज़बरदस्त क्लास होने वाली है आज की। वीडियो को लाइक कर दो इसी बात पे, ताकि मैं मोटिवेट हूँ और भी ज़बरदस्त क्लासेस मैं आप लोगों के लिए लाता रहूँ। तो देखिए इस वाले शाह की बात करें तो इसका उच्चारण तालु से होता है। अगर हम इस वाले सा की बात करें, चलिए यहाँ पे लिखा ही हुआ है, इस वाले सा की बात करें तो इसका उच्चारण मूर्धा से होता है, इस वाले की बात करें तो दंत से होता है, ठीक है। चलिए यहाँ पे ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। पा वर्ग का उच्चारण स्थान जैसे होता है किससे होता है? ओष्ठ से होता है। का वर्ग का उच्चारण स्थान किससे होता है? दंत से होता है, ठीक है। चा वर्ग का तालु से होता है, ईचु ईशा नाम तालु। और टा का किससे होता है? ता का किससे होता है? दंत से, इसका मूर्धन से होता है, ठीक है, टा का। चलिए, उसमें व्यंजन वर्ण नहीं है कौन सा? उसमें व्यंजन वर्ण नहीं है कौन सा? तो देखिए उसमें व्यंजन होते कौन कौन से हैं? ये तीनों सा हो गया आपका और आपका हा हो गया, यही चारों आपके उष्म व्यंजन होते हैं। अब यहाँ पे रा जो है आपका उष्म व्यंजन नहीं था, रा देखिए अंतःस्थ व्यंजन है, या हो गया, रा हो गया, ला हो गया, वा हो गया, ये चारों आपके अंतःस्थ व्यंजन हैं, ठीक है। तो ध्यान रखना उष्म व्यंजन तीनों शा और ये हा हो गया चार, अंतःस्थ व्यंजन या रा ला वा आपका हो गया। स्पर्श व्यंजनों की संख्या तो पूछे तो 25 होते हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न भी बहुत ही जबरदस्त है, किस वाक्य में वचन का सही प्रयोग हुआ है बताएं सब लोग। शार्ट का जवाब देने का प्रयास करेंगे। आप लोग यार वीडियो को लाइक नहीं करते हो, लाइक तो कम से कम कर दिया करो।
और मेरी तरफ से सभी को एडवांस में हैप्पी होली। किस वाक्य में वचन का सही प्रयोग हुआ है? सिक्सटी का जवाब देने का प्रयास करेंगे। मेरे होश उड़ गए, ठीक है। चलिए साठ का जो है आपका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए महीप का सही संधि विच्छेद क्या हो जाएगा भाई? महीप का सही संधि विच्छेद क्या है? सिक्सटी वन का जवाब देने का प्रयास करेंगे। महीप का सही संधि विच्छेद क्या है? इकसठ का जवाब देने का प्रयास करेंगे। मही धन ईप आपका हो जाएगा, ठीक है। चलिए इकसठ का जो है आपका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। गगनचुंबी very very most important question है, सीधे एग्जाम में छपने वाला प्रश्न है, स्टार लगा के नोट कर लीजिएगा। गगनचुंबी किस प्रकार का समास है, यानी कि कौन सा समास है आपको बताना है गगनचुंबी में। बासठ का जवाब देने का प्रयास करेंगे। आंसर सोचने का ज़्यादा समय चाहिए तो वीडियो को रोक भी सकते हैं। अगर चार सौ में से आप लोग ढाई सौ भी ले आएंगे ना तो आपको एडेड कॉलेज मिल जाएगा, और एडेड कॉलेज में भी फीस नहीं लगती है, केवल काउंसलिंग का चार्ज लगता है, वो भी वापस कर दिया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा। तो गगनचुंबी में भाई समास बताने आपको, तत्पुरुष समास हो जाएगा, गगन को चूमने वाला। बासठ का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए ईद का चांद होना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? बहुत ही सरल सा प्रश्न है। ईद का चांद होना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? कभी कभी दिखना, बहुत प्यारा, या कपटी मित्र, या संतोष करना। और क्लास हमारी कैसी लगती है आप लोग कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक ज़रूर दिया करें, एक छोटा सा प्यारा सा कमेंट ज़रूर दिया करें। ईद का चांद होना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? कभी कभी दिखना, ठीक है। तिरसठ का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इहलोक का विपरीतार्थक शब्द निम्न में से क्या है? इहलोक का विपरीतार्थक शब्द निम्न में से क्या है? स्वर्गलोक, परलोक, भौतिक, इंद्रलोक। बताएं भाई कमेंट बॉक्स में। और ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है seven nine zero five six three two five double three पे आप लोग हमें मैसेज भी कर सकते हैं, व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। कॉल्स कोई नहीं करेगा भाई, ठीक है। व्हाट्सएप में मैसेज में थोड़ा लेट में रिप्लाई आएगा, बट रिप्लाई सभी का आएगा, परेशान नहीं होना है। कॉल्स इसलिए मैं मना करता हूँ ना, अभी चार से पाँच दिन पहले एक मतलब कॉल आया था, अब पता नहीं वो मतलब नंबर पिछले ईयर का स्टूडेंट था मेरा, अब वो पूछ रहा है कि सर एग्ज़ाम सेंटर ये कहाँ पे पड़ेगा, मतलब वो स्टेशन पे बंदा खड़ा था, वो मुझसे पूछ रहा है कि ये सेंटर कहाँ पे पड़ेगा, तो मूड ऑफ हो जाता है पूरा का पूरा। भाई जब आपका डाउट कुछ हो कहीं क्लियर ना हो पा रहा हो तब आप अर्जेंट में कॉल मुझे कर सकते हैं। अब फर्जी बातें करने के लिए भाई ना मेरे पास टाइम है ना आप लोगों के पास, तो इसलिए मैं बोलता हूँ कि आप लोग व्हाट्सएप पे कमेंट कर दिया करें। तो इहलोक का विपरीतार्थक आपका हो जाएगा परलोक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? परलोक हो जाएगा। चौंसठ का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए बताइए निम्नलिखित में कौन सा शब्द जो है वर्तनी के आधार पर शुद्ध है? यहाँ पे ईसाई अशुद्ध है आपका, ऊंचाई भी आपका जो है अशुद्ध है। अब दोनों में से बताइए, अनु अनुयायी होता है, अनुयायी नहीं होता है।
अनिष्ट आपका सही है, ठीक है, अनिष्ट। चलिए, उत्पत्ति के आधार पर कौन शब्द का भेद नहीं है इसमें? यहाँ पे तत्सम है, तद्भव है, देशज है, यौगिक है। तो उत्पत्ति के आधार पर कौन शब्द का भेद नहीं है? वेरी वेरी गुड आफ्टरनून भाई सभी को, गुड आफ्टरनून सभी को। वीडियो को लाइक शेयर करते रहो दबा के। तो यहाँ पे आपका जो है उत्पत्ति के आधार पर कौन शब्द का भेद नहीं है, यौगिक आपका नहीं है, डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और साथ ही इस क्लास में हम लोग बात करेंगे UP B.Ed entrance exam 2023 के बेस्ट बुक के बारे में, जो कि है चक्षु प्रकाशन की बुक। आप लोग इस बुक का कवर पेज देख सकते हैं, कला वर्ग की स्टडी गाइड बुक है, ये गाइड आप लोग ले सकते हैं, मार्केट में अवेलेबल है। सत्ताईस से ज़्यादा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, दो हज़ार सत्रह से बाईस तक के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी देखने को मिलेंगे। नवीनतम पाठ्यक्रम एवं परीक्षा पद्धति पर आधारित है यह पुस्तक। यह पुस्तक हर हाल में अन्य पुस्तकों से श्रेष्ठ है। पूरा थ्योरी वाइज इस बुक में दिया गया है, बहुत ही अच्छी तरीके से डिजाइन किया गया है। यहाँ पे एग्जाम पैटर्न देख सकते हैं आप लोग, एंड यहाँ पे इसकी विषय सूची आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। पूरा जो है सिलेबस कंप्लीट किया गया है इस बुक में। तो यहाँ पे देख सकते हैं बाईस का पेपर भी लगाया गया है। तो बेस्ट बुक है बीएड एंट्रेंस एग्जाम 2023 के लिए, सरकारी सीट लेना है तो इस बुक को आप लोग जरूर परचेज करिएगा। यहाँ पे देख सकते हैं हर क्वेश्चन का सोल्यूशन भी आपको देखने को मिल जाएगा। गाइड के अलावा चक्षु प्रकाशन की प्रैक्टिस सेट की बुक भी आती है, तो अपनी और भी अच्छी तैयारी के लिए इनकी प्रैक्टिस सेट की बुक ले सकते हैं। प्रैक्टिस सेट की बुक में उनतालीस सौ से ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, छः सॉल्व पेपर, पंद्रह प्रैक्टिस सेट आपको अलग से देखने को मिलेंगे। तो दोनों पुस्तकें हर मार्केट पे हर जगह आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगी। ऑनलाइन भी आप लोग इसे ले सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया हूँ, आप लोग ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। चलिए अगले प्रश्न का जवाब देंगे सब लोग। कन्नौजी जो है, क्या है प्रश्न? कन्नौजी Hindi की किस उपभाषा की बोली है? बताएं सब लोग, कन्नौजी Hindi की किस उपभाषा की बोली है? सड़सठ का जवाब देने का प्रयास करेंगे। पूर्वी Hindi की, पश्चिमी Hindi की, या बिहारी Hindi की, या पहाड़ी Hindi की। तो कन्नौजी Hindi की किस उपभाषा की बोली है? पश्चिमी Hindi की बोली है, ठीक है। सड़सठ का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, श्री गुरुचरण सरोज रज निज मन मुकुर सुधारी, बरनौ रघुवर विमल जस जो दायक फलचारी, उपरोक्त पंक्तियों में छंद का प्रकार है। छंद बताना है आपको कौन सा छंद है। और ये बहुत ही ज़बरदस्त है उदाहरण, ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे कौन सा छंद है इसमें। तो इसमें आपका दोहा छंद हो जाएगा। कौन सा छंद हो जाएगा? दोहा छंद हो जाएगा, ठीक है। चलिए, नील सरोरुह श्याम तरुण अरुण वारिस नयन करौ सो मम उर्धाम सदा क्षीर सागर सैन, उपरोक्त पंक्तियों में छंद बताना है। इसमें भी 69 का जवाब देने के प्रयास करेंगे। वीडियो को लाइक करो फटाफट, वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा। इस चैनल से मैं बार बार कहता हूं कि निश्चित ही आपको मदद मिलेगी। तो इसमें आपका सोरठा छंद हो जाएगा। कौन सा छंद हो जाएगा? सोरठा छंद हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। एक म्यान में दो तलवार मुहावरे का अर्थ क्या है? एक म्यान में दो तलवार मुहावरे का अर्थ क्या है? एक म्यान में दो तलवार मुहावरे का अर्थ क्या है?
एक ही स्थान पर दो समान अधिकारी नहीं रह सकते। इस मुहावरे का अर्थ क्या है? एक म्यान में दो तलवार का मुहावरे का अर्थ क्या है कि एक ही स्थान पर दो समान अधिकारी नहीं रह सकते। सत्तर का जितने भी लोग यहाँ पे बी जवाब दिए उनका आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए, तमस किसकी रचना है? कतई जहर वाला प्रश्न है। तमस किसकी रचना है? सेवेंटी वन का जवाब देने का प्रयास करेंगे। भीष्म साहनी की या लक्ष्मीकांत वर्मा की, उपेंद्र नाथ अस्क की या धर्मवीर भारती की। तो तमस ध्यान रखना किसकी रचना है? भीष्म साहनी की है। इकहत्तर का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बाबा बटेश्वर नाथ के रचनाकार हैं कौन? बताएं सब लोग, बाबा बटेश्वर नाथ के रचनाकार कौन है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बाबा बटेश्वर नाथ के रचनाकार कौन है? नागार्जुन, राजेंद्र यादव, महादेवी वर्मा, नामवर सिंह। तो बाबा बटेश्वर नाथ के रचनाकार कौन है? नागार्जुन है। बहत्तर का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, कुरु कुरु स्वाहा के रचयिता कौन है? कुरु कुरु स्वाहा के रचयिता कौन है? कमलेश्वर, धर्मवीर भारती, मनोहर श्याम जोशी, विष्णु प्रभाकर। तो कुरु कुरु स्वाहा के रचयिता कौन है? मनोहर श्याम जोशी हैं। सेवेंटी थ्री का भाई सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, नित नव लीला ललित ठानी गोलोक अजिर में रमत राधिका रंग रास रंग रुचिर में उपरोक्त पंक्तियों में छंद बताना है। भैरवे छंद, रोला छंद, सोरठा छंद या हरिगीतिका छंद। सेवेंटी फोर का जवाब देने का प्रयास करेंगे। बताएं सभी लोग भाई, गुड आफ्टरनून भाई सभी को गुड आफ्टरनून। और तैयारी भाई स्टार्ट कर रहे हैं, चौबीस अप्रैल को ही आपका एग्जाम होगा। ये मत सोचिएगा कि डेट बढ़ गई है फॉर्म की तो एग्जाम डेट भी एक्सटेंड होगा, ऐसा गलता गलती मतलब नहीं करना है, सॉरी ऐसी गलती आपको नहीं करनी है, ठीक है। तो तैयारी में बिल्कुल लग जाइए, ज़बरदस्त तरीके से आप लोग अपनी तैयारी करें ताकि एक सीट अपनी फिक्स कर सकें आप लोग। तो बताएं सब लोग भाई क्या कौन सा छंद हो जाएगा, सभी लोग बताएं किस छंद के अंतर्गत है ये पंक्ति। 74 को जवाब देने का प्रयास करेंगे तो इसमें भैरवे छंद आपका हो जाएगा, ठीक है। बहुत ही अच्छे, बहुत ही अच्छे ए जवाब दिए हैं बहुत सारे लोग। चलिए, रहीमन मोही ना सुहाए अमी पियावत मान बिंदु वरन विष दे बुलाए मान सहित मरिबो भला, उपरोक्त पंक्तियां किस छंद के अंतर्गत हैं? बताएं सब लोग, उपरोक्त पंक्तियां किस छंद के अंतर्गत हैं? सोरठा छंद के अंतर्गत है भाई। 75 का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। किस वाक्य में विशेषण संबंधी अशुद्धि नहीं है? किस वाक्य में विशेषण संबंधी अशुद्धि नहीं है? 76 का जवाब देने का प्रयास करेंगे सब लोग। 76 का जवाब दें सब लोग। 76 का जवाब देने का प्रयास करेंगे सब लोग। वाह, बताएं सब लोग किस वाक्य में विशेषण संबंधी अशुद्धि नहीं है? तो केवल ए वाला जो आपको दिख रहा है वहां ज्वर की सर्वोत्कृष्ट चिकित्सा होती है, ये आपका जो है विशेषण संबंधी अशुद्धि इसमें नहीं है इस वाक्य में, बाकी सभी में है, ठीक है। ये आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चीप की दावत, very very most important question है, स्टार लगा के नोट कर लीजिएगा, कई बार ये प्रश्न एग्जाम में पूछा जा चुका है। चीप की दावत किसकी कृति है?
तो ये भीष्म साहनी की है, ठीक है। चीप की दावत किसकी कृति है? भीष्म साहनी की है। चलिए, जिस शब्द की विशेषता बताई जाती है उसे कहते हैं क्या? जिस शब्द की विशेषता बताई जाती है उसे कहते हैं क्या? 78 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। जिस शब्द की विशेषता बताई जाती है उसे कहते हैं क्या? विशेष कहते हैं। 78 का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। माथा ठनकना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? माथा ठनकना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? सिर दर्द होना, माथा घायल होना, संदेह होना, सोचना। तो माथा ठनकना मुहावरे का सही अर्थ है संदेह होना, ठीक है। 79 का जितने भी लोग यहाँ पे डी जवाब दिए हैं उनका आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। गुरु के समीप रहने वाला के लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? Very very most important question है। और अब जो आपकी Hindi टॉपिक वाइज की क्लास होगी वो होली बाद होगी, यानी कि 9 से। फेस्टिवल में एंजॉय करें आप लोग भी, हम भी चल रहे हैं घर, एंजॉय करेंगे। कल देखिए क्लास होगी, कल और क्लास होगी। गुरु के समीप रहने वाला विद्यार्थी क्या कहलाता है? अंतेवासी कहलाता है, ठीक है। चलिए 80 का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जिसके पास कुछ ना हो उसके लिए शब्द क्या होगा? जिसके पास कुछ ना हो उसके लिए शब्द क्या होगा? 81 का क्या हो जाएगा सही उत्तर ही आपको बताना है। जिसके पास कुछ ना हो अकिंचन हो जाएगा, ठीक है। 81 का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा भाई। चलिए आगे चलते हैं। जो सब कुछ जानता हो उसके लिए शब्द क्या होगा? ये तो प्रश्न मैं कई बार करवा चुका हूं, कई बार करवा चुका हूं। जो सब कुछ जानता हो उसके लिए शब्द होगा सर्वज्ञ हो जाएगा, ठीक है। चलिए, जिसका ज्ञान इंद्रियों द्वारा ना हो सके उसके लिए शब्द क्या होगा? जिसका ज्ञान इंद्रियों द्वारा ना हो सके उसके लिए शब्द क्या होगा? आगोचर होगा। क्या हो जाएगा? आगोचर हो जाएगा, ठीक है। और होली जैसे ही हो, बस 9 तारीख से तैयार तैयारी में फिर से जुट जाना है, फिर से बस उसी जोश में 9 तारीख से मैं क्लास लूँगा आप लोगों की, ठीक है। जो बीत चुका हो उसके लिए शब्द क्या होगा? अतीत होगा। क्या हो जाएगा? अतीत हो जाएगा, ठीक है। अंक का पर्यायवाची है, अंक का पर्यायवाची बताएं सभी लोग। अंक का पर्यायवाची है संख्या हो जाएगा। क्या हो जाएगा? संख्या हो जाएगा, ठीक है। बहुत ही अच्छे। अभ्यस्त का पर्यायवाची है, अभ्यस्त का पर्यायवाची है, अभ्यस्त का पर्यायवाची है। 86 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। अभ्यस्त का पर्यायवाची आपका आदि हो जाएगा, ठीक है। चलिए अरण्य का पर्यायवाची बताएं। अरण्य का पर्यायवाची, अरण्य का पर्यायवाची कानन, देवदारू, हरियाली, अकेला। तो अरण्य का पर्यायवाची आपका कानन हो जाएगा। 87 का ये आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। असुर का समानार्थी है, असुर का समानार्थी है। 88 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। असुर का समानार्थी आपका राक्षस हो जाएगा। 88 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आनंद का पर्यायवाची बताएं, आनंद का पर्यायवाची बताएं सब लोग। 89 का राइट आंसर क्या होगा भाई? आनंद का पर्यायवाची बताने का प्रयास करेंगे सब लोग, क्या हो जाएगा?
आनंद का पर्यायवाची आपका हो जाएगा प्रमोद हो जाएगा। क्या हो जाएगा? प्रमोद। चलिए अंगीठी का तत्सम शब्द बताएं, नब्बे का बताएं भाई, अंगीठी का तत्सम शब्द क्या हो जाएगा? तत्सम तद्भव वाली मेरी क्लास नहीं देखे हैं तो प्ले लिस्ट में जाइए, Hindi टॉपिक वाइज के नाम से प्ले लिस्ट होगी, उसमें आपको सारी की सारी क्लासेस मिल जाएंगी। अंगीठी का तत्सम शब्द क्या है? अंगीष्टिका हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, अंगूठी का बताएं तत्सम शब्द क्या होगा अंगूठी का। देखिए तत्सम तद्भव से प्रश्न हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में आएंगे, दो तो आना ही आना है, दो से तीन हो जाएगा बट दो तो आएगा ही आएगा। अंगूठी का तत्सम बताएं सब लोग, अंगुष्ठिकी हो जाएगा, ठीक है। चलिए सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अधजल गगरी छलकत जाए कहावत का सही अर्थ क्या है? अधजल गगरी छलकत जाए कहावत का सही अर्थ क्या है? अल्प ज्ञान का प्रदर्शन, जिसको थोड़ा सा ज्ञान हो जाए मतलब फेंकता रहे। यथार्थ का विपरीतार्थक शब्द बताएं। तो यथार्थ का देखिए जो विपरीतार्थक शब्द होता है कल्पित होता है। क्या होता है? कल्पित होता है, ठीक है। तो यहाँ पे ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्न में से सूर्य का पर्यायवाची है कौन सा? सूर्य का पर्यायवाची बताएं, सूर्य का पर्यायवाची बताएं सभी लोग। दिव्यांशु हो जाएगा, डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं, बहुत ही अच्छे, ऐसे ही आप लोग जवाब दिया करें। शुद्ध रूप का चयन करना है। झूठा गवाही मत देना, इसका शुद्ध क्या होगा? झूठा गवाही देना मत, झूठ गवाही मत देना, झूठी गवाही मत देना, झूठी गवाह मत देना। तो ये आपका बिल्कुल सही है, ये वाला झूठी गवाही मत देना। उसी प्रकार इसमें आपको बताना है बचपन से हमने Hindi बोला है, बचपन से हमने Hindi बोला है, बचपन से हमने Hindi बोली है, ब-, हमने Hindi बचपन से बोला है, हमने बचपन से Hindi को बोला है, बचपन से बोला <laughs> Hindi में है। ये पढ़ते ही आपको पता चल गया होगा कि ये शुद्ध है कि अशुद्ध है। तो ये आपका बिल्कुल सही हो जाएगा कि बचपन से हमने Hindi बोला है, यही आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए वीडियो को ये लाइ-, लाइक करो सभी लोग भाई। चलिए उसने नौकरी छोड़ दिया, इसका शुद्ध क्या हो जाएगा? उसने नौकरी छोड़ दी, ये तो सही लग रहा है। उसने नौकरी छोड़ ही दी, अशुद्ध। वह नौकरी छोड़ दिया, उसकी नौकरी छोड़ दिया, उसने नौकरी छोड़ दी, ये आपका सही है, ठीक है। चलिए संग्राम तथा करबला किसकी नाट्यकृति है? संग्राम तथा करबला किसकी नाट्यकृति है? प्रेमचंद जी की, जयशंकर प्रसाद जी की, या जगदीश चंद्र माथुर की, या मोहन राकेश की? तो ये प्रेमचंद जी की है। बहुत ही अच्छा प्रश्न था, स्टार लगा के नोट कर लीजिएगा। देखिए जितने भी नाटक या काव्य संग्रह रचना जितने भी होते हैं इनको नोट कर लिया करें आप लोग, ठीक है। निहार किसका काव्य संग्रह है? महादेवी वर्मा जी की है, ठीक है। लास्ट प्रश्न, गोपाल में कौन सा समास है? गोपाल में समास बताना है आपको।
बहुव्रीहि समास हो जाएगा, ठीक है। सो फ्रेंड्स, ये थी आज की Hindi लैंग्वेज की बहुत ही ज़बरदस्त क्लास। कैसी लगी क्लास कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा और ऐसी ही ज़बरदस्त क्लास देखने के लिए education with Sahil YouTube channel को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा ताकि कोई भी क्लास आए, कोई भी अपडेट आए बीएड की, वो अपडेट आपको हमारे चैनल के माध्यम से मिल सके। तो चलिए मिलते हैं अगली क्लास पे। इस वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। एंजॉय करें। कल भी और क्लास होगी, अभी शाम साढ़े छः बजे भी, भी क्लास होगी, कल लास्ट क्लास होगी, उसके बाद होली एंजॉय करें। मिलते हैं नौ को फिर। Okay, thank you so much.